Hello everyone, environment engineering में हम ट्रीटमेंट ऑफ वाटर पढ़ रहे थे। ट्रीटमेंट ऑफ वाटर में अभी तक हमने सेडिमेंटेशन प्रोसेस तक समझ लिया था। मतलब सबसे पहले हमारा सोर्स से रो वाटर आता है। इस रो वाटर की हम क्या करते हैं, रो वाटर की स्क्रीनिंग की जाती है। स्क्रीनिंग मतलब मैश पैटर्न में हमारे बार्स अरेंज्ड होते हैं विद पर्टिकुलर इंक्लाइन एंगल, जो लगभग हमारा साठ से सत्तर डिग्री, साठ डिग्री के आसपास रहता है, राइट। स्क्रीनिंग के बाद हम इसमें लार्जर डेब्रिज जो होती है वो यहाँ पे ब्लॉक हो जाती है और क्लियर वाटर हमारा यहाँ से हम रिमूव करते हैं। फिर ये स्क्रीनिंग के बाद हम इसे एरेशन प्रोसेस के थ्रू गुजारते हैं। एरेशन, इस एरेशन प्रोसेस में हमारी जो डिजॉल्व इम्प्योरिटीज़ होती है, जैसे गैसेस हो गई, राइट, वोलेटाइल लिक्विड्स हो गए, इनको हम रिमूव करते हैं। देन आफ्टर एरेशन के बाद हम प्री क्लोरिनेशन, प्री क्लोरिनेशन, अगर हमारे पानी में एल्गई ग्रोथ ज़्यादा है या फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ ज़्यादा है तो हमें पानी को क्या है, प्री क्लोरिनेशन करने की आवश्यकता पड़ती है। फिर इसके बाद हमने सेडिमेंटेशन प्रोसेस देखा था। सेडिमेंटेशन, सेडिमेंटेशन में हम दो तरह के प्रोसेस फॉलो करते हैं। फर्स्ट होता है हमारा plain sedimentation, right. Plain sedimentation में हमारे कोर्सर एग्रीगेट्स होते हैं, इनको सिंपली हम सेडिमेंटेशन टैंक में रिटेंशन टाइम तक स्टोर करके पानी को रिमूव करते हैं। और इसमें जो डिजोल्व या फिर सस्पेंडेड, इसके अंदर जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं वो अंडर एक्शन ऑफ ग्रेविटी हमारे क्या होते हैं, सेटल हो जाते हैं बिलो द सरफेस, और यहाँ से फिर हम इस स्लज को क्या करते हैं, रिमूव कर लेते हैं। लेकिन कुछ सस्पेंडेड पार्टिकल्स जो होते हैं उनकी साइज़ बहुत कम होती है, बहुत फाइन पार्टिकल्स होते हैं। इन फाइन पार्टिकल्स को हम, ये फाइन पार्टिकल्स जो होते हैं ये ग्रेविटी के एक्शन के अंडर हमारे रिमूव नहीं हो पाते, तो हम कुछ कोएगुलेंट डाल के इसका क्या बनाते हैं, एक फ्लॉक बनाते हैं। फ्लॉक मतलब एक सरफेस प्रोवाइड कराते हैं जिसके चारों तरफ ये फाइन पार्टिकल हैं वो अटैच हो जाते हैं। फिर इन फाइन पार्टिकल की ग्रेविटी एक्शंस के करस्पॉन्डिंग ये इजीली सेटल हो जाते हैं क्योंकि इसका वेट बढ़ जाता है। और इस तरह के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, सेडिमेंटेशन विथ कोएगुलेशन और फ्लोक्यूलेशन। तो इसका हमारा प्रोसेस क्या होता है कि जैसे रो वाटर आया, इसमें हमने कोएगुलेंट डाला, उसको मिक्स किया। मिक्स करने के लिए हमारे पास दो पैरामीटर को ध्यान रखना पड़ता है, एक तो कन, एक तो था टेम्पोरल मीन वेलोसिटी जी और एक था डिटेंशन टाइम। ओके, इन दोनों पैरामीटर को ध्यान रख के हम मिक्सिंग करते हैं। मिक्सिंग के बाद इसे हम फ्लोक्यूलेशन चैम्बर तक स्टोर करते हैं। फ्लोक्यूलेशन चैम्बर में स्टोर करने के बाद जो फ्लॉक्स फॉर्म हुए हैं वो यहाँ पे सेटल हो जाते हैं। फिर इसको हम रिमूव करते हैं। इस पानी को हम आगे प्रोसेस, ट्रीटमेंट प्रोसेस में ले जाते हैं, राइट। तो इस तरह से हम फ्लोक्यूलेशन चैम्बर के थ्रू भी सेडिमेंटेड पार्टिकल और सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं उनको हम क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। देन आफ्टर फिर इस पानी में प्रेजेंट हमारी जो डिजॉल्व मिनरल होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इनको रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, फिल्ट्रेशन करते हैं। क्या करते हैं, फिल्ट्रेशन।
तो अगला प्रोसेस हमारा क्या है, फिल्ट्रेशन। ओके, तो फिल्ट्रेशन में हम क्या करते हैं, filtration helps in removing, helps in removing finer flocs. जो फाइन फ्लॉक्स फॉर्म होते हैं इसके अंदर उनको हम रिमूव करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो प्रेजेंट होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इनको हम रिमूव करते हैं, राइट। और इसके अंदर जो डिजोल्व मिनरल्स होते हैं, dissolved minerals that can also be removed. तो फिल्ट्रेशन के हमारे ये दोनों फाइ-, ये फाइ-, फायदे होते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रिमूव करते हैं, इसका मतलब जो डिजीज कॉजिंग बैक्टीरियाज और प्रोटोजोआस होंगे उनको हम यहाँ पे क्या होता है, रिमूव करते हैं। इसके कारण जब भी हमारा फिल्टर्ड वाटर होता है वो डिसइंफेक्टेड हो चुका होता है, मतलब बहुत ज़्यादा हमारा डिसइंफेक्टेड हो चुका होता है या फिर कॉन्टामिनेटेड होता है, तो उसको हम उस कॉन्टामिनेटेड वाटर को डिसइंफेक्ट करने के लिए फिल्टर करते हैं। ओके, तो जैसे हमारा जैसे स्लो सैंड फिल्टर होता है, तो स्लो सैंड फिल्टर्ड वाटर से हमारी ग्यूना वॉर्म डिजीज़ जो होती है, गुइना वॉर्म डिसीज़, ये नहीं होती है। ओके, तो इससे हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रिमूव होते हैं, डिजॉल्व मिनरल्स रिमूव होते हैं, और ये फाइन फ्लॉक्स जो हमारे कोएगुलेशन सेडिमेंटेशन या प्लेन सेडिमेंटेशन से रिमूव नहीं हो पाए होते हैं, इनको हम फिल्ट्रेशन के थ्रू रिमूव करते हैं। ओके, तो फिर हम देखते हैं फिल्ट्रेशन के हमारे अलग-अलग तरह के फिल्टर्स होते हैं। Okay, the filters in process of filtration, in process of filtration different types of filters are present. First हमारा है slow sand filter. Okay, filters जो हम क्लासीफाई करते हैं, फर्स्ट हमारा क्या है, स्लो सैंड फिल्टर। सेकंड हमारा क्या होता है, rapid sand filter, rapid sand filter. Third हमारा है प्रेशर फिल्टर। इसके अलावा भी होते हैं multimedia filter, dual media filter, पर आपको यहाँ पे सिर्फ स्लो सैंड फिल्टर और रैपिड सैंड फिल्टर के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए, राइट। आपके सिलेबस में और एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे ये दो ही टॉपिक ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो स्लो सैंड फिल्टर और रैपिड सैंड फिल्टर ये एक तरह से ग्रेविटी फिल्टर्स है।
Gravity filters. Gravity filters का मतलब क्या होता है कि इसमें जो पानी का फ्लो होता है वो अंडर एक्शन ऑफ क्या होता है, ग्रेविटी होता है। ओके, तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, ग्रेविटी फिल्टर्स कहते हैं। फिल्ट्रेशन का जो प्रोसेस होता है उसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ थ्योरी और मैकेनिज्म्स फॉलो होते हैं। ओके, तो वो थ्योरीज और मैकेनिज्म्स क्या होते हैं? फर्स्ट हमारा जैसे होता है mechanical straining, mechanical straining. Then after हमारा होता है सेडिमेंटेशन। ये सब फिल्ट्रेशन की ही बात हो रही है, सेडिमेंटेशन। फिर होता है biological action, biological action. Then after हमारा होता है इलेक्ट्रोलाइटिक चेंजेस, इलेक्ट्रोलाइटिक चेंज। तो mechanical स्ट्रेनिंग में हमारा क्या होता है कि जो भी हमारे पार्टिकल्स होते हैं, ये हमारा क्या फिल्टर मीडिया है, राइट। फिल्टर मीडियाज में हमारा सैंड ग्रेवल्स का एक अरेंजमेंट होता है, राइट। इसके ऊपर से हमारा पानी क्या है, फ्लो करता है। तो इनका जो वेल ग्रेडेड अरेंजमेंट जो इस तरह से होता है कि हमारे जो फाइन पार्टिकल्स है, जब पानी इसके ऊपर से पास होगा, जो फाइन पार्टिकल्स है, ये फाइन पार्टिकल्स हमारे क्या होंगे, यहाँ पे रुक जाएंगे और ब्लॉक हो जाएंगे, राइट। तो इस तरह से हम मैकेनिकली स्ट्रेनिंग करते हैं, राइट। मतलब the most of the particles are removed in upper layers, right, and the arrested impurities are form what coagulated flocs that formed mats on the top surface. तो इस तरह से जो फाइन पार्टिकल्स हैं, फ्लॉक्स हैं, यहाँ पे एक टॉप सरफेस पे एक मैट फॉर्म करते हैं। तो ये फाइन पार्टिकल यहाँ पे रिमूव हुए और इससे फाइन पार्टिकल के लिए भी ये एक मैट फॉर्म हुई, तो उससे भी फाइन पार्टिकल यहाँ पे रिमूव हो जाएंगे। मतलब क्या है कि जैसे पहले हमारे पार्टिकल क्या थे, कुछ इतनी साइज के थे, राइट। अब क्या है कि पानी इसके अंदर से फ्लो करेगा तो यहाँ पे जो ये कैविटीज़ है या फिर जो पोर्स है उसके अंदर यहाँ पे इससे अगर लार्जर पार्टिकल आए तो वो यहाँ पे क्या एक ब्लॉक फॉर्म करेगा, ये भी इसको ब्लॉक कर देगा, ये भी इसको यहाँ पे ब्लॉक कर देगा, यहाँ पे इसको ब्लॉक कर देगा। मतलब इतने फाइन पार्टिकल्स हमारे क्या हुए इस मीडिया में क्या हो गए, रिमूव हो चुके हैं। फिर फर्दर पानी का मूवमेंट होगा तो इस तरह से यहाँ पे ये पार्टिकल इस तरह से एक लेयर फॉर्म करते हैं इस साइज की, राइट। अगर अब क्या है कि अब ये जो लेयर फॉर्म हुई है उससे भी अगर फाइन पार्टिकल्स आते हैं तो वो भी हमारे क्या होंगे, रिमूव हो जाएंगे। लाइक अगर अब यहाँ पे कैविटीज में इससे स्मॉल फाइन पार्टिकल्स अगर यहाँ पे आके स्टोर होते हैं तो वो भी हमारे क्या होते हैं, रिमूव हो जाते हैं, राइट। तो इस तरह से हमारे एक लेयर फॉर्म होती है, जो लेयर ही हमारी क्या है, एस फिल्टर काम करती है और फाइनर से फाइनल पार्टिकल्स हमारे क्या होते हैं, रिमूव हो जाते हैं। टू the extent एक पॉइंट आता है, उसके बाद ये फिल्टर में क्या है कि ये बहुत ही ज़्यादा फाइन होने के कारण एक क्लॉगिंग की कंडीशंस डेवलप होती है। तो उस टाइम पे हमें इसको बैक वॉश करना पड़ता है या फिर इसको वॉश करना पड़ता है, इस फिल्टर मीडिया को धोना पड़ता है ताकि यहाँ पे ये पानी क्लॉग ना हो जाए। बहुत ज़्यादा फाइन पार्टिकल हो गए और यहाँ पे जम गए तो इसका मतलब यहाँ पे क्या क्ले की एक लेयर फॉर्म हो गई और ये इतनी इम्परमिएबल हो गई कि पानी ही हमारे पास नहीं हो पाता है, तो फिर हमें इस लेयर को क्या करना पड़ता है, रिमूव करना पड़ता है। पर उससे पहले तक की स्टेज में हमारा ये पानी क्या है, बहुत ज़्यादा प्योरीफाई करके हमें आगे भेजता है, राइट। तो इस तरह से हमारी क्या होती है, mechanical स्ट्रेनिंग होती है। Then after mechanical straining के बाद हमारा क्या प्रोसेस होता है, सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन क्या होता है कि इस वॉइड में, जैसे ये वॉइड्स हैं, इस वॉइड्स में जो भी पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं, फाइन पार्टिकल्स यहाँ पे आके सेटल होते हैं और यहाँ पे क्लॉग हो जाते हैं और पानी रिमूव हो जाता है। इस तरह से हमारा सेडिमेंटेशन प्रोसेस होता है। इसमें हम कह सकते हैं the particles, the particles finer than, finer than size of voids, size of voids are removed through process of sedimentation, through process of sedimentation, right. जो पार्टिकल्स वॉइड से लार्जर साइज के थे वो तो यहाँ पे क्या है, एक mechanical स्ट्रेनिंग के थ्रू रिमूव होते हैं। कुछ पार्टिकल्स क्या होते हैं, इस वॉइड से भी हमारे क्या होते हैं, फाइनर होते हैं। तो ये या पानी में क्या होता है, यहाँ पे धीरे धीरे यहाँ सेडिमेंट होके यहाँ पे चिपक जाते हैं और पानी तो यहाँ से दूसरी जगह से निकल जाता है और ये वॉइड्स से फाइनर पार्टिकल भी हमारे सेडिमेंटेशन प्रोसेस की तरह से ही रिमूव होते हैं। Then after क्या होता है, बायोलॉजिकल एक्शन। बायोलॉजिकल एक्शंस का मतलब क्या होता है कि जब हमारी ये लेयर फॉर्म हो रही होती है उसमें क्या होता है कि सरफेस के ऊपर जो ये फाइन पार्टिकल है ये बायोलॉजिकली एक्टिव भी हो सकते हैं। इसका मतलब है कि इसमें ऑर्गेनिक्स पार्टिकल भी हो सकते हैं। क्या? ऑर्गेनिक पार्टिकल। तो ये ऑर्गेनिक पार्टिकल क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए फूड की तरह काम करते हैं। किसके लिए काम करते हैं? फूड की तरह काम करते हैं, राइट। तो उससे क्या है कि यहाँ पे जो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ये फूड की तरह काम करते हैं, तो इसके अंदर जो ऑर्गेनिक पार्टिकल्स प्रेजेंट हैं उनको ये क्या करेंगे, डिकम्पोज करेंगे। डिकम्पोज करेंगे तो यहाँ पे हमारी जो पैथोजेनिसिटी की टेंडेंसी थी, मतलब जो डिजीज कोजिंग बैक्टीरियाज थे जो जनरेट होते हैं इस फूड के कारण, वो यहाँ पे हमारे क्या है, रुक के और रिमूव हो सकते हैं। तो इस जो अपर लेयर फॉर्म होती है जिसमें बायोलॉजिकल एक्शन होता है, इसे ही हम क्या कहते हैं, शेमुट्स डेक लेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? शेमुट्स deck, S H E schmutz डेक, शमुट्सडेक लेयर। इसमें हमारा क्या होता है कि जो फाइन पार्टिकल्स है, ऑर्गेनिक मैटर्स है, ये यहाँ पे क्या होता है हमारा स्टोर हो जाता है और यहाँ पे ये फूड की तरह काम करता है, राइट। तो ये जो फूड है इसको कौन कंज्यूम करेगा, इस फूड को कंज्यूम करेंगे यहाँ पे पैदा होने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, राइट। ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो इनको क्या करेंगे, कंज्यूम करेंगे। तो कंज्यूम करेंगे तो ऊपर की जो लेयर होगी वो तो इसके कारण क्या होगी कि ऑटोट्रॉपिक होगी, वो मतलब इसको खाएंगे और रह सकेंगे, राइट। लेकिन जैसे जैसे डेप्थ पे हम जाते जाएंगे तो यहाँ पे क्या है कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस हमारी रिड्यूस होती रहती है और फूड का कंजम्पशन और फूड की जो सप्लाई है वो भी क्या होती है उस लेयर के अंदर की तरफ रिड्यूस होती है। इसी डायग्राम को मैं यहाँ जूम करके बताता हूँ। जैसे ये हमारा क्या है, फिल्टर मीडिया है, राइट। इस तरह से हमारे ये मीडिया में पार्टिकल्स जो हैं वो अरेंज्ड है, राइट। इसके ऊपर हमारे यहाँ पे क्या है, कोई सेमुट्सडेक लेयर बन रही है, मतलब फाइन पार्टिकल्स यहाँ पे क्लॉग होते हैं जो फिल्ट्रेशन में हमारे सपोर्ट करते हैं कि फाइनर से फाइनर पार्टिकल हम क्या करें यहाँ पे रिमूव कर सके। और ये पार्टिकल में कुछ ऑर्गेनिकली एक्टिव या फिर हमारे ऑर्गेनिक पार्टिकल्स भी होते हैं। जो ये ऑर्गेनिक पार्टिकल होते हैं, ऑर्गेनिक पार्टिकल्स, ये ऑर्गेनिक पार्टिकल्स क्या करते हैं कि इसमें अंदर प्रेजेंट ये क्या करते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए फूड की तरह बिहेव करते हैं, मतलब इनके लिए भोजन होता है। तो यहाँ पे हमारे क्या होंगे, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फॉर्म होंगे, राइट। ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करते हैं, इन फूड का क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं। और जैसे ही किसी भी जानवर को खाना मिलेगा तो उसकी ग्रोथ होगी, ग्रोथ होने के बाद इसमें रिप्रोडक्शन होगा और इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की संख्या क्या होगी हमारी इंक्रीज होगी, राइट। इनके नंबर्स इंक्रीज होंगे। तो कुछ हद तक जब तक हमारे पास फूड है तब तक तो ये क्या करेंगे, इसको कंज्यूम करेंगे। फिर ये क्या है, नरभक्षी की तरफ बन जाते हैं। फिर ये क्या है कि इनर लेयर में जब फूड की क्वांटिटी हमारी रिड्यूस हो जाती है तो उसके बाद ये क्या है कि मतलब एक दूसरे को ही खाने लग जाते हैं, राइट। तो यहाँ पे इस इनर लेयर में ये क्या होते हैं, एज अ हेटेरोट्रॉप्स की तरह बिहेव करते हैं, मतलब ये एक दूसरे को खाने के ऊपर उतारू हो जाते हैं और वे एक दूसरे को कंज्यूम करके इनकी जो संख्या है उसको वो वापस बैलेंस करते हैं। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो ऑर्गेनिक पार्टिकल्स को रिमूव करते हैं ताकि फिल्टर्ड वाटर में डिजीज कोजिंग बैक्टीरिया हमारे क्या हो जाए, कम हो जाए। तो इसीलिए फिल्ट्रेशन में हमारा जो बायोलॉजिकल एक्शन होता है उसमें सबसे पहली चीज़ क्या है, हमारी सेमुट्सडेक लेयर फॉर्म होती है। इस सेमुट्सडेक लेयर में ऑर्गेनिक मैटर्स जो होते हैं वो हमारे रिमूव होते हैं। इसमें हमारे दो प्रोसेस होते हैं, एक होता है ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉपिक और दूसरा है हेटेरोट्रॉफिक।
ओके, इस तरह से हम इसको रिमूव करते हैं। फिर जैसे जैसे हमारा प्रोसेस आगे बढ़ता रहता है, हम फिल्ट्रेशन करते रहते हैं, तो एक स्टेज आएगी जब यहाँ पे ये पार्टिकल्स क्लॉगिंग की टेंडेंसी डेवलप करेंगे या फिर पानी को यहाँ क्या करेंगे, ये क्लॉग कर देंगे। जब ये क्लॉग कर देंगे तो यहाँ से पानी हमारा फिल्टर तो क्या है यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगा और रिमूव ही नहीं हो पाएगा। तो उस टाइम पे हमारे यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रोलाइटिक चेंज करना पड़ता है। इसका अर्थ क्या है कि यहाँ पे जो पार्टिकल्स है, ये जो पार्टिकल्स हैं, इनका चार्ज जो होता है ये फिल्टर मीडिया के चार्ज के साथ क्या होता है, अपोजिट होता है। मतलब यहाँ पे अगर इसका पॉजिटिव चार्ज है तो फिल्टर मीडिया का हमारा कैसा है, नेगेटिव चार्ज है। तो जब पॉजिटिव और अपोजिट चार्ज होते हैं तो उससे क्या होता है कि ये इसको अट्रैक्ट करता है, इन मीडिया के साथ ये पार्टिकल आके क्या है, चिपक जाते हैं। तो चिपकने के कारण क्या है कि वॉइड्स में क्लॉगिंग की टेंडेंसी डेवलप होती है और पानी हमारा फिल्टर नहीं हो पाता है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं कि बहुत तेज़ी से पानी को क्या करते हैं, बैकवॉश में फेंकते हैं। ये जो बैकवॉश में हम पानी फेंकते हैं नीचे से, ये क्या करता है कि इसकी जो चार्ज है उसको क्या करता है, ये न्यूट्रलाइज करता है। जब चार्ज न्यूट्रलाइज होगा तो यहाँ पे इसको चिपकने की जो टेंडेंसी थी या फिर अट्रैक्शन फोर्स था उसको ये क्या करेगा, रिड्यूस कर देगा। और रिड्यूस करने के बाद फिर हम इस क्या है, इस इन पार्टिकल्स को फिर हम यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो इस तरह से हम बैक वॉशिंग में इलेक्ट्रोलाइटिक चेंज के मेथड के थ्रू फिल्टर को वापस हम क्लीन करते हैं, साफ करते हैं और फिर वापस हम इसको इनिशियल प्रोसेस से वापस यूज़ में ला ले, लेके आ जाते हैं। तो राइट, इलेक्ट्रोलाइटिक चेंज में हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक चेंज में हम अपोजिट चार्ज पार्टिकल के चार्ज को हम क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज करते हैं, ताकि जो भी इम्प्यूरिटीज़ इसके अंदर चिपक गई है उनको हम क्या करेंगे, रिमूव करेंगे। तो ये हमारा क्या है, थ्योरी ऑफ फिल्ट्रेशन। इन चार प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, theory of filtration. Okay, theory of filtration, right. I hope ये आपको समझ में आया होगा। अब अगला हमारा प्रोसेस है जिसमें हम अलग-अलग स्लो सैंड फिल्टर और रैपिड सैंड फिल्टर्स का मैकेनिज्म्स क्या होता है उनको समझेंगे, राइट। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम पढ़ेंगे स्लो सैंड फिल्टर।